प्रदेश की छोटी काशी यानी मंडी अब धीरे धीरे छोटा होता दिखाई दे रहा है इसका कारण है कि यहाँ पर गाड़ियों की संख्या लगातार और बिना किसी रोक्टो के बढ़ रही है मंडी शहर पहले से ही पार्किंग की समस्य से जूज रहा था लेकिन इस ओर कोई ध्यान नहीं दिया गया सरकारें आती रहीं जाती रहीं जिला प्रशाशन भी इस परकार शहर में ओवर क्राउड और जाम से निजात दिलाने की बात तो करता है लेकिन आज तक कोई ठोस प्रयास नहीं किये गए अब मंडी शहर में आलम ये है कि कुछ जगाओं पर जाम जैसे आम हो गया है और पार्किंग की विवस्ता ना होने से लोगों को शहर में गाड़ियों को लाना जैसे किसी जोखिम से कम नहीं है जो लोग शहर में आते हैं और जिने पार्किंग नहीं मिलती है वे सड़के किनारे खाली जगा देखकर अपने वहानों को खड़ा कर देते हैं यहां तक कि नीजी वहानों के अलावा सरकारी गाड़ियां भी धडले से यहां वहां पार्क कर दी जा रही हैं इस कारण जहां वहां चालकों को परिशानी होती हैं वहीं पैदल चलने वाले लोगों को खासी दिक्कतों का सामना करना पड़ता है गौरतलब है कि मंडी शहर में जिला मुख्याले भी स्थित है और यहाँ पर पूरे जिले से दिन भर लोगों के आने का सिलसिला बना रहता है लेकिन यहाँ पर पारकिंग की विवस्ता ना होने से उन्हें परिशानी के अलावा कुछ नहीं मिलता शहर में कुछ स्थानों पर गिनी चुनी पारकिंग है लेकिन वे भी जादतर फुल रहती है मंडी शहर में पारकिंग के समस्य दिन परती दिन विकराल रूप लेती जा रही है लेकिन इसका हल होता दिख नहीं रहा है जिन लोगों को शेहर में पार्किंग नहीं मिलती है, वे लोग जहां स्थान मिलता है, वहाँ गाड़ी खड़ी करके चले जाते हैं, जिसकारण कई बार ऐसी गाड़ीयों का मजबूरन चलान भी करना पड़ता है शहरवासियों ने मंडी शहर में पार्किंग की सही विवस्ता करने की एक बार फिर से गोहार लगाई है अब देखना होगा कि आने वाले समय में छोटी काशी के लोगों को कब तक शहर में अच्छी पार्किंग विवस्ता मिल पाती है झाल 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 झाल